हेलो एवरीवन, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज का हमारे जो वीडियो का विषय है वह है आचार्य मम्मट के द्वारा काव्य प्रकाश में रचित उनके गुण। उन्होंने गुण कितने बताए हैं? तीन गुण बताए हैं। आज हम उन्हीं तीनों गुणों पर चर्चा करेंगे। चलिए तो प्रारंभ करते हैं। मूल ग्रंथ में किस प्रकार रचित है? मूल ग्रंथ में है माधुर्य ओजः प्रसाद आख्यास्त्रयस्ते न पुनर्दश। अर्थात वो क्या कहना चाह रहे हैं? वह कह रहे हैं कि माधुर्य, ओज और प्रसाद यही त्रय तीन गुण हैं, न पुनर्दश है, दस गुण नहीं है। दस गुण किसने बताए हैं? किन्होंने बताए हैं दस गुण? याद कीजिए, कौन है जिन्होंने दस गुण बताए हुए हैं? वामन। वेरी गुड। वामन ने कितने गुण बताए हैं? वामन ने दस गुण बताए हैं और उन्हीं के अनुसार वो क्या कह रहे हैं कि वो दस गुण नहीं हैं, गुण सिर्फ कितने हैं? तीन। और तीनों के नाम क्या है? माधुर्य, ओज और प्रसाद। ये तीन गुण हैं। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, आगे आते हैं। माधुर्य ओज प्रसाद स्त्रिय न पुनर्दशा, अर्थात माधुर्य ओज प्रसाद नामक वे तीन गुण हैं, दस नहीं है। वामन आदि आचार्यों ने दस मानी है, वह नहीं है। और सबसे पहला गुण कौन सा आता है उनका? सबसे पहला गुण आता है माधुर्य गुण। माधुर्य गुण क्या है हमारा? आहादत्वम माधुर्य श्रृंगारे द्रुति कारणम कारकरणम कारकणम। क्या कहना है वो? चित्त की द्रुति का कारण जो आनंद स्वरूपता है वही माधुर्य गुण है और वह श्रृंगार रस में होती है। क्या कह रहे हैं कि चित्त की द्रुति का कारण, चित्त की द्रुति मतलब देखिए चित्त की द्रुति से क्या तात्पर्य है कि चित्त का ये है पिघलना, चित्त का पिघलना, ये यहाँ लिखा हुआ है पिघलना, चित्त का पिघलना। द्रुति का मतलब है चित्त का पिघलना। क्या कह रहे हैं वो? चित्त की द्रुति या फिर चित्त का पिघलने का कारण है आनंद स्वरूपता, वही जो है वो हमारी क्या कहलाती है? माधुर्य गुण कहलाती है। समझ गए आप? देखते हैं, देखिए क्या कह रहे हैं वो, श्रृंगार आदि रस आनंद रूप है। हमने भी पढ़ा कि जो माधुर्य है वो किसमें आते हैं? श्रृंगार में आते हैं। तो श्रृंगार आदि रूप जो है वो क्या है? आनंद रूप है। इनके भीतर एक विशेष प्रकार की आनंद रूपता होती है जिसके कारण सहृदयों का चित्त द्रवित सा हो जाता है। द्रवित मतलब पिघल सा जाता है। चित्त का आर्द्र हो जाना, चित्त द्रवण होना और उसका कारण आहालत आहत में स्थित अर्थात हृदय में स्थित एक विशेष धर्म होता है। वही धर्म क्या है? माधुर्य है। वह रस में तारतम्यता भाव में रहता है। इसी हेतु श्रृंगार आदि कहीं कम कहीं अधिक मधुर कहे जाते हैं। ये क्या कह कह रहे हैं कि ये जो हमारी श्रृंगार है यही क्या होता है? माधुर्य गुण है।
देखें, मूल ग्रंथ के अनुसार देखें, यह हमारा आहातत्वम माधुर्य श्रृंगारे धुति कारणम। क्या है? जो हमने पढ़ा है कि चित्त का पिघलना या द्रुति क्या कहलाती है हमारी? माधुर्य गुण कहलाती है। वही जिस प्रकार हमने अभी पढ़ा। यहाँ देख लीजिए आप इस प्रकार, देखिए, चित्त की द्रुति का कारण जो आह्लादकता अर्थात आनंद स्वरूपता है, वही माधुर्य गुण है और ये श्रृंगार रस में होती है। माधुर्य कितने में होता है? तीन में होता है, श्रृंगार, विप्रलभ श्रृंगार तथा शांत रस में अतिशयति अर्थात उत्कृष्टता हो जाती है किसकी? माधुर्य गुण की। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा, क्या है हमारा नेक्स्ट? माधुर्य गुण। माधुर्य के बाद क्या आएगा? ओज गुण। इस प्रकार है कि दिव्य आत्मा, दिव्य आत्मा विस्तृत हेतु ओज वीर रस स्थिति। क्या कह रहे हैं? कहना चाह रहे हैं कि देखिए, यहाँ देखें कि दीप्ति रूप चित्त के विस्तार का हेतु ही ओज गुण है। डिस्क्राइब कीजिए, देखिए किस प्रकार है कि दिव्य आत्मा अर्थात दीप्ति रूप जो विस्तार का हेतु है या विस्तार का जो कारण है वो क्या है? ओज गुण है। और जो ओज गुण की स्थिति है वो वीर रस में होती है। उन्होंने बताया आगे, विभत्स रौद्र स्योस्तः स्याधिकम क्रमेण च। क्या कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा किस में होती है? विभत्स में, फिर रौद्र में हो जाती है, वीर में उसकी स्थिति है, फिर उससे ज्यादा विभत्स में होगी और उससे और अधिक किस में हो जाएगी? रौद्र रस में हो जाएगी। क्या यहाँ पे देखिए आप उसकी माधुर्य गुण, ओज गुण की स्थिति। देखिए कर्मशय विभत्स यथा रौद्र में और अधिक होती है। किसकी? ओज की स्थिति इन सब में और अधिक हो जाती है। हम्म, ओज गुण क्या है हमारा? ओज गुण क्या है? दीप्ति चित्त की विशेष प्रकार की वृत्ति है जिसमें मन प्रज्वलित सा हो जाता है, चित्त का विस्तार हो जाता है। अभी हमने ऊपर परिभाषा में पढ़ा था कि चित्त का विस्तार सा हो जाना ही क्या कहलाता है हमारा? ओज गुण है। यह दीप्ति चित्त द्युति से भिन्न प्रकार की एक चित्त की अवस्था है जो प्रतिकूल विषयों के प्रति हुआ करती है। प्रतिकूल जो हमारे प्रतिकूल है उन्हीं के प्रति होगी, अनुकूल के प्रति नहीं होगी। इस दीप्ति का जनक जो रस का धर्म है वह ओज कहलाता है। याद रखेंगे, हमने अपनी अभी पढ़ा था दिव्यात्म विस्तृत हेतुर ओज, दीप्ति रूप चित्त के विस्तार का हेतु ओज गुण है। हम्म और हमने भी पढ़ा था कि यह ओज गुण वीर रस के समान, क्या वीर रस के समान विभत्स सॉरी, विभत्स तथा रौद्र में भी होता है, किंतु वीर की अपेक्षा विभत्स में चित्त दीप्ति अधिक होती है, अतएव वीर की अपेक्षा विभत्स में ओज गुण अधिक होता है। इसी प्रकार विभत्स की अपेक्षा रौद्र में अधिक होता है ओज गुण। तो इस प्रकार से हम क्या कह सकते हैं कि ये क्रमशः सभी में और अधिक होता है। या आप देख सकें इस प्रकार क्रमशः चित्त की दीप्ति अथवा प्रज्वलन अधिक ही होता जाता है, इसीलिए उत्तरोत्तर ओज की अधिकता जो है वो बढ़ती जाती है। नेक्स्ट पढ़ते हैं हमारा, नेक्स्ट आता है हमारा प्रसाद गुण। प्रसाद गुण क्या होता है हमारा? प्रसाद गुण है हमारा कि शुष्क ईंधने अग्निवतः स्वच्छ जल वत्सहेस्वः य व्यापनोन्य प्रसादो असौ सर्वत्र विहित स्थिति। सर्वत्र विहित स्थिति अर्थात जो हमारा प्रसाद गुण है उसकी स्थिति सर्वत्र है। और अगर हम इसको पढ़ें तो कैसा होता है, जो शुष्क ईंधन में, शुष्क जो हमारा ईंधन है, सूखे ईंधन में जिस प्रकार अग्नि प्रज्वलित हो जाती है और जिस प्रकार स्वच्छ जल में, स्वच्छ जल जो है वो वस्त्र में सहसा या फिर स्वच्छ वस्त्र में जल सहसा क्या हो जाता है, सोख लेता है उसको। इसी प्रकार जो चित्त में व्याप्त होता है वही हमारा क्या कहलाता है, प्रसाद गुण कहलाता है और ये सभी जगह व्याप्त होता है। यहाँ से देखिए, प्रसाद गुण चित्त विकार का जनक है। इस गुण में होने से रस तुरंत ही इस प्रकार हृदय में व्याप्त हो जाता है जिस प्रकार शुष्क ईंधन में अग्नि तथा स्वच्छ वस्त्र में जल। इतनी सी लाइन याद याद रख, या आप याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा कि प्रसाद क्या है। वीर रौद्र आदि में तो प्रसाद गुण चित्त में शुष्क ईंधन में अग्नि के समान व्याप्त हो जाता है तथा श्रृंगार और करुण आदि में स्वच्छ वस्त्र में जल के समान। याद रखिएगा आप, वीर और रौद्र में कैसे हुआ है वो, जैसे कि सूखे ईंधन में अग्नि, और क्या है श्रृंगार और करुण में कैसे हुआ है, जैसे स्वच्छ वस्त्र में जल। ये हमारा क्या है, प्रसाद गुण है। इस प्रकार से ये हमारा क्या था कि प्रसाद गुण क्या होता है, ये है हमारा प्रसाद गुण। हमारे तीनों गुण हो चुके हैं। अब हम देखते हैं वामन के जो दस गुण हैं उनकी आचार्य मम्मट ने किस प्रकार समीक्षा की है। वामनों, वामन के जो द्वारा रचित क्या है, दस गुण हैं, जो उन्होंने दस गुण डिस्क्राइब किए, उनके गुणों की समीक्षा उन्होंने किस प्रकार की है। आचार्य मम्मट कहते हैं तीन ही गुण हैं, दस क्यों नहीं, माधुर्य ओज प्रसाद तीन ही गुण क्यों हैं, दस क्यों नहीं। अब वो इसका वर्णन करें कि आखिरकार दस क्यों नहीं है, सिर्फ जो गुण है वो सिर्फ तीन ही क्यों है।
वामन आदि आचार्यों ने गुणों का विवेचन करते हुए कौन कौन से दस गुण बताए हैं? जो दस गुण हैं वो देखिए क्या है। ओज, प्रसाद, श्लेष, समाधि, माधुर्य, सुकुमार्य, उदारता, अर्थशक्ति, एक रह गई हमारी, एक है क्रांति। कांति, एक क्या होता है? कांति। ये दस गुण हैं जो किन्होंने बताए हैं? वामन ने। अगर आप नोट करना चाहें तो एक बार देख लीजिए, यहाँ पे थोड़ा लाइट लाइट हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा हो तो देखिए। ओज, प्रसाद, श्लेष, समाधि, माधुर्य, सुकुमार्य, उदारता, अर्थशक्ति, अंतिम क्रांति, कांति। ये हमारे क्या है? वामन के द्वारा जो वर्णित है दस गुण हैं। हम्म अब देखते हैं कि आखिरकार उन्होंने उन दस गुणों को किस प्रकार से डिस्क्राइब किया, वो क्या कहना चाह रहे हैं कि उनके उनके दस गुणों में क्या वर्णित है। पढ़ते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ भी हमारे क्या है, दस के दस गुण लिखे हुए हैं। हम्म चलिए अब हम पढ़ते हैं कि क्या कहना चाह रहे हैं कि आचार्य मम्मट का मत है कि काव्य में माधुर्य, ओज तथा प्रसाद तीन ही गुण होते हैं। ओके, हम पढ़ ही रहे हैं, मम्मट आचार्य यही कह रहे हैं, जबकि वामन आदि ने कहे हुए जो दस गुण हैं वो नहीं होते, वो सिर्फ क्या है, तीन ही गुण में उन सबका अंतर्भाव हो जाता है। क्या कहा है उन्होंने, कहा है कि इस प्रकार उनके दस के दस गुण उनके तीन गुणों में समा जाते हैं। क्या कह रहे हैं भाई कि कुछ गुण तो इन तीनों में ही अंतर अंतर्भूत हो जाते, अंतर्भूति हो जाती है, अर्थात जो इतने सारे दस गुण बताए गए हैं वो सिर्फ इन तीनों में ही समा जाते हैं। अन्य कुछ दोष भाव रूप होते हैं, अर्थात कुछ दोषों के अभाव मात्र हैं, अर्थात सिर्फ कि दोष है उनका हमने अभाव कर दिया वो मात्र है, वो गुण नहीं कहलाएंगे। कुछ कहीं कहीं दोष रूप हो जाते हैं, इसीलिए दस गुण नहीं है। ये रहा देखिए, किंचित अंतर्भाव देश दोष व्याघात परे क्षिता अन्य भजंती दोष तत्व कुत्र चिन्ह ततो दश। इस प्रकार से दस नहीं है क्योंकि कुछ का अंतर्भाव हो जाता है, कुछ सिर्फ दोषों के निवारण के लिए और कुछ स्वयं ही दोष रूप है। तो इस प्रकार से वो दस नहीं सिर्फ तीन गुण हैं। अब आगे देखते हैं कि उन्होंने अपने जो दस गुण बताए हैं किस प्रकार से वो तीन में समा जाते हैं। देखिए, उनका सबसे पहला है जो बहुत से पदों की एक पद के समान प्रतीत होने वाले गुण हैं। अब वो कह रहे हैं कौन कौन से गुण हैं जो बहुत से पद होते हैं उनके एक समान प्रतीत होने वाले हैं, जैसे कि श्लेष जो वाक्य में आरोह अवरोह क्रम रूप समाधि जो पद की विकटता के कारण, नृत्य रूप उदारता, ये तीन गुण हो गए। आप देखिए वामन के तीन गुण हो गए हैं। क्या एक तो हुआ था हमारा क्या, एक हमने पढ़ा भी ऊपर, क्या था वो श्लेष। देखिए तीन गुण किस प्रकार हो गए, एक श्लेष, दूसरा यहाँ पर आ गया समाधि और तीसरा उदारता। तथा जो ओज से मिश्रित बंद शिथिलता रूप प्रसाद है, इन सब का अंतर्भाव ओज में हो जाता है। देखिए यहाँ उन्होंने चार उनके वामन के गुण आ गए, जबकि मम्मट ने क्या कहा कि ये इन सभी का समाधि, उदारता और हम पढ़ के आए हैं ऊपर उनका ओज और एक और हम माधुर्य पढ़ के आए, उन सब का मम्मट के या फिर ओज में ही, ओज गुण में ही अंतर्भाव हो जाता है। अब कहते हैं वो जो माधुर्य है उसे तो प्रकरणार्थ साक्षात रूप में लिया गया है। भाई माधुर्य जो है वो तो ऑलरेडी प्रकरण में जैसे हमने लिया है वही सेम टू सेम है। अर्थ व्यक्ति प्रसाद नामक गुण से ही ग्रहित हो जाती है। अगर हम एक अर्थ व्यक्ति अलग लेंगे तो क्या फायदा है उसका, ऑलरेडी उसका प्रसाद नामक गुण में ही अंतर्भाव हो जाता है। आगे देखते हैं मार्ग आदि वैदर्भ, मार्ग अर्थात वैदर्भी आदि रीति का भेद न करना रूप समता। एक आया उनका समता का, एक उन्होंने बताया था समता का गुण कहीं पर दोष हो जाती है, जैसे सिंह के वर्णन में कोमल मार्ग का व्या वर्णन जो व्याग गुण है, यहाँ मार्ग का त्याग न करना रूप समता दोष हो जाती है। तो जो उन्होंने बताया है कि दोष किसमें होती है, समता में उनके दोष हो जाता है कि अगर हम समता को देखें तो वो दोष ही उत्पन्न करता है और कुछ नहीं है उनका गुण समता। आगे देखते हैं कष्टत्व तथा ग्राम्य तत्व को दोष बताने के कारण उन दोनों का परित्याग करने पर जो अपौरुष्य रूप सुकुमारता तथा औज्ज्वल्य रूप कांति है, अब आया हमारा कांति, जो उन्होंने कांति का है उसे स्वीकार कर लिया गया, अर्थात हम ऑलरेडी किसमें अपने जो गुण हैं उनमें स्वीकार कर लिया गया है, कांति भी अब एक अलग करना आवश्यक नहीं है। इस प्रकार से दस गुण नहीं है। संक्षेप में देखिए, अगर संक्षेप में देखें तो किस प्रकार से, अब देखिए आप यहाँ से नहीं, आप दूसरी जगह से दिखाते हैं, वहां से आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए आप, इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए हम अक्सर पेपर में पूछ लिया जाता है तो आपको चिंतित नहीं होना है कि वामन ने, आचार्य मम्मट ने किस प्रकार वामन के दस गुणों को तीन में समाहित किया है। तो इसमें हम कैसे लिखेंगे कि इन दस गुणों का, ये संक्षेप में है, इन दस गुणों, इन दस वामनोक्त वामनोक्त गुणों में से श्लेष, समाधि, उदारता, प्रसाद तथा ओज का मम्मट के ओज गुण में अंतर्भाव हो जाता है। माधुर्य को मम्मट ने भी प्रकरणांत से ही कहा है। अर्थ व्यक्ति का मम्मट के प्रसाद में ग्रहण हो जाता है। किसका? अर्थ व्यक्ति का मम्मट के प्रसाद में ग्रहण हो जाता है। सुकुमार्य तथा क्रांति ये दोनों दोष भाव रूप हैं तथा बचा अंतिम समता कहीं कहीं दोष भी हो जाती है, अतः यह निश्चित रूप से गुण नहीं है। इसलिए मम्मटोक्त गुणत्रय ही युक्ति युक्त है। अर्थात जिस प्रकार से कहा गया है, ये अगर हम कहें तो ये निचोड़ है पूरा का पूरा कि किस प्रकार से आचार्य मम्मट ने किनके वामन के दस गुणों को अपने तीन गुणों में समाहित किया है। अगर आपसे एक एक लाइन दी जाती है सिर्फ उस पर पूछ लेते हैं कि इसको आप डिस्क्राइब करें अगर आप एमए में हैं, तो आप ये ध्यान रखिएगा कि अगर वो ये लाइन देखिए, हम दिखाते हैं आपको वो लाइन कौन सी, ये है वो हमारी मेन इंपॉर्टेंट सी पंक्ति, एव न दश शब्द गुणाः। इसको अक्सर पूछ लेते हैं, कहते हैं इस पर डिस्क्राइब करें, तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर हमें उनके दस गुणों का ये करना है कि किस प्रकार वो तीन ही गुणों में समाहित हुए हैं, वामन के दस गुणों का उन्होंने किस प्रकार खंडन किया है। इस प्रकार से वामन ने जो दस गुण बताए हैं उनका किसमें, उन आचार्य मम्मट के तीन ही गुण में क्या हो गया है, पूरा समावेश हो गया है। बताइए आपके तीन गुण कौन से थे, याद होंगे आपको? वेरी गुड। ओज, माधुर्य, ओज और प्रसाद। वेरी गुड। ये हमारे क्या हैं, तीन गुण हैं। अगर आप तीन चार बार याद करेंगे तो आपको डेफिनेटली याद रहेगा कि कौन सा गुण क्या था। सबसे पहला हमारा क्या था, द्युति। द्युति था। द्युति का पिघलना ही क्या है, द्युति का पिघलना जो आनंद रूपता प्राप्त होती है वो माधुर्य है। दूसरा आया ओज, क्या है, चित्त में द्युति का जो विस्तार होता है वो क्या कहलाता है हमारा, ओज कहलाता है। अंतिम आता है हमारा सबसे सुंदर सा प्रसाद। प्रसाद क्या है, जिस प्रकार अग्नि शुष्क ईंधन में और जिस प्रकार वस्त्र, स्वच्छ वस्त्र में जल प्रवेश कर जाते हैं, उसी प्रकार से क्या होता है, प्रसाद गुण है। अब हम पढ़ते हैं गुणों के व्यंजक वर्ण। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए। गुणों के व्यंजक वर्ण कौन कौन से हैं, अर्थात तात्पर्य है कि हर एक गुण के लिए अलग अलग वर्ण बताए गए हैं, तो वो कौन से हैं जो माधुर्य आदि औपचारिक रूप से शब्द के गुण कहे जाते हैं। अब देखिए, याद रखना आपको, शब्द के औपचारिक रूप से शब्द के गुण क्या हैं, माधुर्य, ओज और प्रसाद। वेरी गुड। वस्तुतः वर्ण, समास और रचना उन माधुर्य आदि गुणों के व्यंजक हैं। अब याद रखिएगा आप, अगर पूछा जाए कि गुणों के व्यंजक कौन होते हैं तो याद रखना है हमें वर्ण, समास और रचना क्या है हमारे गुणों के व्यंजक हैं। अब पढ़ते हैं, हर एक में यही होंगे, बस सब में अलग अलग होंगे। समझ रहे हैं कैसे कि हर एक गुण में वर्ण भी होंगे, समास भी होंगे और रचना भी होगी। बस अंतर क्या होगा, किसी में वर्ण कोई से होंगे, किसी में समास कोई सा होगा, किसी में रचना किसी प्रकार की होगी। अब इसी प्रकार हम सबसे पहले देखते हैं, देखिए वो एक नॉर्मल हिसाब से ये भी पूछ सकते हैं, प्रोक्ता शब्द गुणाश्च ये।
ये हमारा एक, अगर इस, ये आपके में आए पेपर में और कहीं वो आपको इसको डिस्क्राइब करें, चाहे दो नंबर में हो चाहे पाँच नंबर में, तो भी आपको वही लिखना है कि गुणों के व्यंजक वर्ण, अर्थात जो माधुर्य आदि गुण हैं उनके क्या होते हैं, वर्ण, व्यंजक वर्ण है वो इस प्रकार हैं। सबसे पहला पढ़ते हैं माधुर्य व्यंजक। माधुर्य व्यंजक कौन से हैं? ट ठ ड ढ। वर्ण वर्जित क से लेकर म पर्यंत वर्ण जो पूर्व भाग में अपने वर्ग के अंतिम वर्ण से युक्त हों तथा रेफ और णकार जिनके मध्य में ह्रस्व स्वर हो, ये हमारे क्या कहलाएँगे? माधुर्य व्यंजक। देखिए आप ट ठ ड ढ ण वर्जित हैं, अर्थात माधुर्य गुण में ट ठ ड ढ नहीं होंगे। और क्या है, क से लेकर म पर्यंत तक के वर्ण होंगे, रेफ और णकार जिनके मध्य हो ऐसे ह्रस्व होंगे। अब आता ये हो गए हमारे क्या वर्ण। अब आते हैं समास। समास का अभाव है, ये आपको याद रखना है कि समास का अभाव किस गुण में होता है, माधुर्य गुण में समास का अभाव है। और अब आती है हमारी रचना, तो अन्य पद के संबंध में सुकुमार्य युक्त रचना क्या कहलाती है हमारी माधुर्य। ये तीन माधुर्य व्यंजक हैं। अब पढ़ते हैं हम, ये हमारा क्या है, उदाहरण है कि अनंग प्रतिमा यद यदंग। अगर आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर के, और नहीं लिखना चाहे तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी कर सकते। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा ओज व्यंजक। देखते हैं ओज के व्यंजक क्या है। वर्णों के प्रथम तथा तृतीय वर्ण के साथ साथ द्वितीय तथा चतुर्थ वर्ण का योग रेफ से, अर्थात देखिए समझने की कोशिश कीजिए कि वर्णों के प्रथम वर्ग, वर्ग मतलब कवर्ग, पवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, ये वर्ग जो हैं हमारे हिंदी के, उनमें क्या प्रथम, प्रथम तृतीय वर्ण के साथ क्या हो, द्वितीय और चतुर्थ वर्ण का योग हो, रेफ से किसी वर्ण का संबंध तुल्य वर्णों का योग हो, ट आदि श श ट ठ ड ढ ण चार वर्ण और श श ये वर्ण, ये वर्ण भी हो। हमने जो भी पढ़ा था माधुर्य उसमें क्या था, ट ठ ड ढ ण ना हो, वर्जित है, जबकि ओज में क्या है, ये वर्ण हो। हम वहां पढ़ के आए हैं उसमें समास ना हो, समास का अभाव है। यहाँ क्या है, ओज में समास, दीर्घ समास हो। वहां हम पढ़ के आए हैं सुकुमार रचना हो, यहाँ है विकट रचना। ये क्या है हमारे ओज के व्यंजक है। अगर देखा जाए तो ओज माधुर्य के बिल्कुल विपरीत है, है ना। इस प्रकार आपको याद भी रहेगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा प्रसाद गुण के व्यंजक। तो प्रसाद गुण के व्यंजक क्या है, जिसके द्वारा शब्दों के सुनने मात्र से अर्थ की प्रतीति हो जाती है, जो सब में समान रूप से हो सकता है वह प्रसाद व्यंजक है। जिस प्रकार से सबसे सरल व्याख्या या परिभाषा प्रसाद गुण की थी, उसी प्रकार क्या था, सिर्फ अग्नि में प्रवेश कर जाएगा। अर्थात जिस प्रकार शुष्क ईंधन में अग्नि प्रवेश कर जाती है और स्वच्छ वस्त्र में जल प्रसाद प्रवेश कर जाता है, वही क्या होता है, प्रसाद गुण होता है। इसी प्रकार से क्या है कि जो सुनने मात्र से ही अर्थ की प्रतीति करा दे, वही क्या है, हमारे प्रसाद गुण के व्यंजक होती हैं। ये प्रसाद गुण का उदाहरण है, प्रसाद गुण के व्यंजक से संपन्न उदाहरण है। अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके डन, नेक्स्ट ले लीजिए। ओके, ये लीजिए ओज गुण का, थोड़ा छोटा कर दूं। डन। नेक्स्ट, ये रहा माधुर्य गुण और ये आपके व्यंजकों के वर्ण। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या है, आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे पूछ सकते हैं। चलिए आपके लिए एक ब्यूटीफुल सा क्वेश्चन, आप बताइए कि वामन का जो कांति गुण था उसका समावेश मम्मट के किस गुण में हुआ है? फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, अपनी परीक्षाओं की तैयारी करते रहिए। धन्यवाद।